सो welcome है आप लोग का Structure Academy में और ये हमारा तीसरा लेक्चर है RCC का। इससे पहले ऑलरेडी दो वीडियोस अपलोड कर दिए गए हैं, जो कि पहला वीडियो बेसिक था एंड दूसरे वीडियो में हमने नॉमिनल कवर के बारे में डिस्कशन किया था। और अगर आप लोगों को ये वीडियो समझना है तो कृपया करके पिछले वीडियो को ज़रूर देखें, तभी आप लोग को समझ आ पाएगा ये कॉन्सेप्ट। एंड uh, यहाँ पे uh, यहाँ पे जो Effective Cover है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम पिछले वीडियो को ज़रा एक बार देखें तो यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन किया गया था कि क्लियर कवर क्या होता है, हम आखिरकार क्यों प्रोवाइड करते हैं, IS 456 exposure condition के अकॉर्डिंग कैसे क्लियर कवर को अलग अलग वैल्यूज़ देता है, फिर एक्सपोजर कंडीशंस क्या है, फिर यहाँ पे कुछ नोट्स से कितना मिनिमम कवर हमें प्रोवाइड करना है, एंड फिर अलग अलग मेंबर्स के लिए अलग अलग कंडीशन में क्या कितना कवर हम प्रोवाइड करते हैं क्लियर कवर। तो ये पिछले वीडियो में डिस्कशन हो गया था एंड इस वीडियो में जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है हमारा effective cover and effective depth. अब ये क्या होता है, तो Effective Cover को अगर आप देखोगे इसका डेफिनेशन क्या होता है, from outer surface of concrete to CG of main steel. मतलब कि ये जो आउटर सरफेस जो है कंक्रीट का, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो, आप लोग को आई होप मेरा कर्सर दिख रहा होगा। तो यहाँ पे जो आपको आउटर कर्सर जो दिख रहा है और यहाँ पे जो स्टील का जो सीजी है, अब स्टील का सीजी क्या होगा, ये जो सर्कुलर वाला जो आपको मेन बार दिख रहा है, जो सर्कुलर वाले जो है ये क्या है, मेन बार है। यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड में आप आपको दिखाना चाहता हूँ ये क्या है, क्लियर कवर हमने इतना प्रोवाइड किया। ये क्या है, यहाँ पे जो बाहर से बाउंड्री जो दिख रही है ब्लू कलर के लाइन की, तो ये क्या है हमारा स्टिरअप है और ये डाया ऑफ स्टिरअप मैंने मेंशन कर रखा है, क्यों मेंशन कर रखा है वो आगे पता लगेगा आपको। एंड यहाँ पे जो आपको ऑरेंज ऑरेंज कलर का दिख रहा है ये हमारा मेन स्टील है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या कह रहा है ये definition, from outer face of concrete, तो कंक्रीट के आउटर फेस से लेके सीजी ऑफ मेन स्टील, यहाँ पे जो मेन स्टील है या जो ऑरेंज वाला लाइन है इसका जो सीजी है उसके उस तक उतना डिस्टेंस को, उतनी दूरी को हम क्या कहते हैं, Effective Cover कहते हैं, ठीक है। तो यही डेफिनेशन है। और फॉर्मूला क्या हुआ इसका फिर, तो फॉर्मूला होता है क्लियर कवर, तो क्लियर कवर ये रहा, ठीक है, आउटर सरफेस से, तो आउटर सरफेस के पहले क्या आता है, बाद में क्या आता है, क्लियर कवर, तो क्लियर कवर प्लस पीछे चले तो फॉर्मूला क्या है, clear cover plus dia of stirrup, तो स्टीरअप का जो डाया है आपको पूरा लेना है। फिर अगर हम बात करें क्या है, dia of main bar divide by two, तो मेन बार का जितना भी डाया होगा हमारा, ठीक है, तो उसको आधा करना है। क्यों आधा करना है, क्योंकि ये सर्कुलर पोर्शन है एंड इसका सीजी जो है वो सेंटर में लाई करेगा। तो फिर यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि यहाँ पे इसका सीजी ओवरऑल लाई करेगा एंड इसके सेंटर्स पर जो इसका जो डाया है उसका हाफ कर देंगे तो हमें सीजी मिल जाएगा। तो इसका आधा मान फॉर एग्जांपल टेन एम एम है तो फाइव एम एम हमें कंसिडर करना है। तो ये फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले से आप क्या निकालोगे, Effective Cover निकालोगे, ठीक है। अब यहाँ पे नॉमिनल कवर है एक, एक है हमारा Effective Cover, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखो जो ये Effective Cover जो होता है ना, जिसको इसे हम कहाँ यूज़ करते हैं, जब भी आप स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते हो, ठीक है, तो बीम डिज़ाइन कर रहे हो आप, कॉलम डिज़ाइन कर रहे हो, ठीक है, आप स्लैब डिज़ाइन कर रहे हो, तो उस समय Effective Cover का यूज़ आता है। आप कैलकुलेशन में Effective Cover को यूज़ करते हो, कभी भी नॉमिनल कवर को आप कैलकुलेशन में यूज़ नहीं करते हो, और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको Effective Cover कैलकुलेट करना आना चाहिए, और Effective Cover कैलकुलेट करना आना चाहिए उसके लिए आपको क्लियर कवर पता होना चाहिए कि क्या होता है। अगर क्लियर कवर को मैं सिंपल से एक्सप्लेन करूं एक लाइन में, तो क्लियर कवर का मतलब होता है जो आउटर डाया जो है स्टिरप का, ठीक है, या मेन स्टील जो भी हो, और कंक्रीट का जो आउटर सरफेस है उसके बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे हम क्लियर कवर या नॉमिनल कवर कहते हैं। दोनों का मतलब एक ही होता है। तो I hope आप लोग को क्लियर कवर समझ, वो Effective Cover समझ आ गया होगा। आगे हम एक एग्जाम्पल भी करेंगे और ताकि आपको एक बार और डिटेल में क्लियर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और यहाँ पे मैंने एक नोट भी लिख रखा है। नोट क्या है? Dia that you have to take for the calculation of effective cover should be of tension side not compression side. अब इसका मतलब क्या है, तो इसे हम ब्रेक डाउन करेंगे। तो first of all tension side क्या होता है, कंप्रेशन साइड क्या होता है। तो टेंशन साइड क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो एक बीम है एंड ये बीम का टॉप पोर्शन है, ये बीम का बॉटम पोर्शन है एंड ये यहाँ पे सपोर्ट है, इसे आप हिंज, हिंज मान लो, हिंज सपोर्ट है एंड ये रोलर सपोर्ट है। तो एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, उसके सेंटर पे पॉइंट लोड लग रहा है। तो जब अब इस पे लोड लगेगा तो कुछ ना कुछ एक्शन होगा, तो एक्शन होगा तो क्या होगा कि टॉप टॉप पे क्या होगा, कंप्रेशन डेवलप हो जाएगा एंड बॉटम पे क्या हो जाएगा, टेंशन डेवलप हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप का शेप दिखता है। टॉप में बीम ऐसे मुड़ जाती है लोडिंग के कारण एंड ऊपर में कंप्रेशन आ जाता है, नीचे में टेंशन आ जाता है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप प्रैक्टिकल करके देखो, आपको क्लियर हो जाएगा कि ऐसा फिगर क्यों बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पीछे जो मैंने नोट में जो लिख रखा है, जो डाया जो आपको लेना है Effective Cover के कैलकुलेशन में, वो टेंशन साइड का लेना है, टेंशन साइड का लेना है और कंप्रेशन साइड का नहीं लेना है। तो यहाँ पे जो, जो भी डाया ऑफ स्टील आप टेंशन साइड में यूज़ कर रहे हो, नीचे पोर्शन में यूज़ कर रहे हो, उस डाया को आपको यूज़ करना है। किसमें यूज़ करना है, आपको Effective Cover कैलकुलेट करने में। ये चीज़ आप लोग जरूर ध्यान में रखें। तो I hope आप लोग को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं हम Effective Depth क्या होता है, ठीक है।
तो it is the distance from the face of the compression fibre to the CG of all tension steel. अब ऐसे ये समझ नहीं आएगा आ, कि Effective Depth क्या होता है, तो यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन कर रखा है, उससे सम, उससे समझते हैं। तो यहाँ पे एक क्रॉस सेक्शन है, ठीक है, और यहाँ पे जो आप देख सकते हो कैपिटल डी जो है आ, वो टोटल डेप्थ है। एंड यहाँ पे जो Effective Cover, आप खुद ध्यान से देखो कि मैंने Effective Cover कहाँ पे कैलकुलेट किया है। हमने मतलब कि मैंने जो है यहाँ पे Effective Cover टेंशन साइड में कैलकुलेट किया है, कंप्रेशन साइड में नहीं किया है, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान में रखें। तो Effective Cover क्या होता है, जो आउटर जो कंक्रीट का सरफेस है और सीजी ऑफ मेन स्टील तक का जो डिस्टेंस होता है उसे हम कहते हैं Effective Cover कहते हैं। नाउ Effective Depth क्या होता है? Effective Depth वो वैल्यू होती है जब हम टोटल डेप्थ में से Effective Cover को जब हम माइनस कर देते हैं तो हमें Effective Depth मिल जाता है। आई होप आप लोग को क्लियर हुआ होगा। क्या होता है जब हम टोटल डेप्थ में से मतलब कैपिटल डी में से जब हम Effective Cover माइनस कर देंगे तो हमें Effective Depth मिल जाएगा। तो टोटल डेप्थ में से Effective Cover माइनस करोगे तो आपको Effective Depth मिलेगा, और Effective Depth को हम किससे डिनोट करते हैं, छोटे डी से, ठीक है। तो आई होप आप लोग को क्लियर हुआ होगा। अब कॉन्सेप्ट समझ आएगा कि क्या है। पीछे पीछे चलते हैं। तो ये लाइन ये समझना जरूरी है ना। It is the distance from the face of the compression fibre, या कंप्रेशन साइड लिख दो या कंप्रेशन फाइबर लिख दो। तो it is the distance from the face of the compression fibre. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जो मैंने Effective Depth का जो डिस्टेंस लिया है वो कहाँ से लिया है, ऊपर वाले पोर्शन से लिया है। और ऊपर वाला पोर्शन किसी भी सरफेस, किसी भी बीम का या बीम का क्या होता है, वो होता है कंप्रेशन साइड। यहाँ पे आप देख सकते हो टॉप में क्या होता है, कंप्रेशन होता है। तो टॉप से ही मैंने लिया है एंड बॉटम तक, बॉटम में कहाँ तक, मतलब कि Effective Cover को जब आप माइनस करोगे तो उतना आपको Effective Depth मिल जाएगा। तो यही चीज ये लाइन बोल रही है, it is a distance from the face of the compression fibre to the CG of all tension steel. <coughs> तो CG of all tension steel आप देख सकते हो, ये जो पोर्शन है यहाँ पे क्या है, ये है CG of all tension steel. यहाँ पे जो है इस तक, इस पॉइंट तक के डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे, Effective Depth कहेंगे। तो आई होप आप लोग को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। इसे अच्छे से समझ लेना क्योंकि डिजाइन में ये हर बार यूज होगा, क्वेश्चन ही इससे शुरू होता है और अगर आपको यही क्लियर नहीं होगा तो आगे समझना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए इसे ध्यान से समझना जरूरी है। मैंने मल्टीपल टाइम रिपीट किया है इसलिए भी, ठीक है। तो पीछे वाली लाइन आई होप आपको क्लियर हो गई होगी, और अगर कोई पूछता है तो आप बता दोगे। नाउ अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल क्लियर कवर कितना है, 20 एम एम है। क्लियर कवर यहाँ पे जो आपको ये जो रेड रेड दिख रहा है, ये जो एरो दिख रहा है, जितना भी एरो जो कवर है ये 20 एम एम का है हमारा, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, क्या है हमारा क्वेश्चन में, क्लियर Cover 20 M M, dia of stirrup कितना है, 10 एम एम है। 10 एम एम क्या मैंने मेंशन किया है, वन सेकेंड मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ताकि आपको माइंड में इमेज बने। तो डायमीटर ऑफ ये, ये जो है, ये जो आउटर पोर्शन है यहाँ पे ब्लू कलर का जो सरफेस है, ये कहीं ना कहीं चारों बार्स को, मेन बार्स को अब बांधने के लिए कि वो इधर उधर मूव ना हो, इकट्ठा करने के लिए अपने पॉइंट पर उनको रखने के लिए हम स्टीरअप प्रोवाइड कर देते हैं। तो इसका जो डाया है वो डाया ऑफ मेन स्टील मैंने कितना लिया है, 10 एम एम लिया है। जनरली हम इतना ही एक्चुअल भी जब डिज़ाइन करते हैं तो इतना ही जाम मान के चलते हैं। And diameter of main steel हमने 12 एम एम ले लिया है, ठीक है। मेन स्टील आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि क्या होता है। तो पीछे चलते हैं, जरा दिखा देता हूँ आपको मेन स्टील कहाँ है। वो जो ऑरेंज ऑरेंज कलर का जो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ये ऑरेंज कलर का जो दिख रहा है, ये है हमारा मेन स्टील, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आप बात करोगे कि क्लियर Cover, ये जो व्हाइट कलर का जो पोर्शन है ऑरेंज एंड पिंक लाइन के बीच में, ये हमारा क्लियर Cover हुआ। ये जो हमारा ऑरेंज कलर का आपको दिख रहा है ये हमारा स्टिरअप हुआ। एंड यहाँ पे जो गोल गोल सा जो आपको दिख रहा होगा, सर्कुलर पोर्शन जो दिख रहा होगा, वो हमारा मेन स्टील है। तो इनका जो क्लियर Cover है वो 20 एम एम हमने लिया है, डायमीटर ऑफ स्टील 10 एम एम लिया है, डायमीटर ऑफ मेन स्टील 12 एम एम लिया है। नाउ अब Effective Cover पैसे कैसे कैलकुलेट करोगे, तो फॉर्मूला क्या होता है, क्लियर Cover, क्लियर Cover कितना है 20 M M, dia of stirrup कितना है 10 एम एम, और डायमीटर ऑफ मेन स्टील कितना है 12 एम एम है। लेकिन हमें लेना कितना होता है, 50% लेना होता है कि हम क्योंकि सीजी तक ही कैलकुलेट करते हैं, सीजी ऑफ मेन स्टील, तो सीजी ऑफ मेन स्टील कितना है 6 एम एम आ गया, 12 डिवाइड बाय 2 हमें सीजी मिल जाएगा 6 एम एम का। तो टोटल Effective Cover कितना आ गया 36 एम एम आ गया। अब हम Effective Depth कैसे निकालते हैं, बड़े वाले डी में से Effective Cover माइनस कर दो, मतलब टोटल डेप्थ में से Effective Cover माइनस कर दो, तो हमें क्या मिलेगा, Effective Depth मिलेगा। तो वही है, Effective Depth कैसे निकाल रहे हैं, total depth minus effective cover. तो लेट्स एज्यूम टोटल डेप्थ कितना हमने मान लिया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन क्वेश्चन पे डिपेंड कर रहा है, यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए मैंने 800 एम मान लिया, तो, तो डी कितना निकल जाएगा 800 M M minus effective cover कितना आया था 36 एम एम आया था, तो कितना आ गया हमारा Effective Depth 764 एम एम। तो ये था कैलकुलेशन किसका, Effective Cover का भी एंड ये Effective Depth का भी। तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हुआ होगा और मैं प्रॉपर अच्छे से एक्सप्लेन कर पाया होऊंगा। बहुत ही जल्द मैं टेलीग्राम चैनल लॉन्च करूंगा और वहाँ पे लिंक आप लोगों को इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप अपने स्टडीज़ में यूज़ कर पाएँ और रिवाइज कर पाएँ और पेपर में अगर ज़रूरत पड़े तो उसे यूज़ कर पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय। ऐसे ही अपने आप को हर दिन अपडेट करें, अपने इन्फॉर्मेशन को, मतलब नॉलेज को बढ़ाते रहें और कुछ ना कुछ नया सीखते रहें और लाइफ में आगे बढ़ते रहें। आई होप बहुत ही जल्द मैं एक नया वीडियो अपलोड करूँगा RCC का, जो कि Lecture-4 होगा। Till then bye, thank you for watching this video.